जब अंधेरा हो जंगल में शेर घूमता है उसके हुरानिक की ताहड़ो भी जुंता है यह है जांगोबुग, यही है जांगोबुग पागीरा और बलू अपने कर्दब देखाए यह है जांगोबुग, यही है जांगोबुग यही है चांगावू। बैठी रहो, तुम्हें सिर्फ देख रहा हूँ, सुनो तो! बलू! क्या बात है मुगली? मुझे अपने चश्मे दो ना प्लीज! मेरे चश्मे क्यों? मैं इन तितलियों को करीब से देखना चाता हूँ, पर जब भी इनके पास जाता हूँ, यह उड़ जाती हैं। पर बात यह है मुगली, इनके बिना मैं ठीक से देख नहीं पाता। प्लीज, मैं जल्दी वापस कर दूँगा, सच्ची, यह वादा है मेरा। अच्छा, तो ठीक है, पर जल्दी लॉटा आदेना। देखो तो मुझे, कैसा लग रहा हूँ बलू। मैं हूँ दिवाग वाला मोगली, इस जंगल का राजा। देखना कहीं गिरा मत देना। मेरे पास यह एक ही चेश्मे है। टेंशन मतलो बलू। ओ, यह वाली तिदली सबसे खुबसूरत लगती है। हम यह भी अच्छी है। बस अब बहुत हो गया मोगली। चश्मे लोटा दो। जल्दी दो वरना मैं बेहाल हो जाओंगा। हाँ अभी देता हूँ बस थोड़ी दिर प्लीज। देखे इंसानी बच्चे, मेरी पूछ पर खड़े हो तुम। माफ करना मैडम, तो रसल मेरी एक चीज़ खो गई है। है। तुम चिलाए क्यों मोगली। किस से बात कर रहे थे। और मेरे चश्मे कहा है। अरे, कहा ले जा रही हो। वो मेरे दूसके है। जये प्रेशी एक रॉसे प्रवाबा के बात ढ़ीर है वोजो है। वोह। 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 कहां चली गई चलो ना खेलते हैं क्या हुआ खेलने का मूड नहीं है क्या खेलना बच्चों का काम है जरा देखो तो माशा इतनी बड़ी हो गई कि अब हमें बच्चा कह रही है साफ असली बात कियों नहीं बताती माशा अब मैं हूँ दिमाग वाली माशा इस जंगल की रान माशा बंदरिया लग रही हो कहां से मिले तुम्हें ये इन्हें चश्मे कहते हैं और सर्फ मेरे जैसे दिमाग वाले जानवरी हैं यह किसका माते हैं ज्यादा सवाल मत करो अब वक्त है रानी माशा का अपने लोगों से बात करने का मोगली क्या तुम्हें यकीन है चश में एक बंदर ही लिए गया बंदल नहीं बंदर्या पक्का कह रहा हूं एक बंदर हो या बंदर्या मेरा तो नुकसान हो गया ना इन बंदरूं का दिमाग खराब होता है ओ मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई बलू प्लीज मुझे मु बलू तुम एक बेड से बत्या रहे हो क्या ओ बगीरा हमें ठंडी गुफा की तरफ जाकर उन बंदरों को ढूनना होगा ही मोगली आज रात तुम कहीं नहीं जाने वाले खाना खाओ पर्चुप चाप सोचाओ बंदर्या कहीं की समझ में नहीं आता वो चश में का करेगी क जला तुमने पूछा था पहाडो पर बर्फ जमती है जवाब देगी धर् tummy माशा जवाब देगी ने ही बलंट से गिरती है तो अहीं जमती है कि मिला मैंने किसी हादी को पेड़ पर चड़ते नहीं देखा अब तुम्हें बता कर वो पेड़ पर चड़ेंगे हमारी नानी माशा बंद्रों के इतियास की सबसे समझदार बंद्रिया है बस अब और सवाल नहीं अब जाओ और अपनी रानी के लिए खाना लेकर आओ और साथ ही रानी के लिए राज सिंगासन भी लाओ कहा ना और सवाल नहीं मैं तो यह पूछ रहा था कि यह राज राज सिंगासन क्या होता है तुम कुछ खाओगे नहीं मोगली नहीं मुझे नीन दा रही है मुझे सोना चाहिए गुड नाइट बगीरा गुड नाइट बलू बलू मुझे माफ करना गुड नाइट मोगली खोड़ झाल राज कर सकती होग्य यहाँ बलू यहाँ मोड़ो झाल नाइट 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 बलू जाज़ प्राओगे विए जिए यहाँ ड़कि बलूआ यहाँ आज को यहाँ नाइट विए आपको पसंद आया ना रानी माशा यह कच्छा है यह तो अच्छा है ना रानी माशा बहुत पका है कौन है यह गुस्ता इंसानी बच्चा तुम बंदारों को तो रानी की कत्री नहीं है कोई गाना गाओ कोई ऐसा गाना जो सिर्फ मेरे लिए लिखा गया हो ताकि जो भी जानवर उसे सुने तो उसे लगे मैं यानि रानी माशा इस बंदर इलाके की रानी समझें बलू तुम्हें नहीं लगता तुमने मोगली को गुस्से में कुछ जादा ही डांट दिया उसे पता भी नहीं था कि वो बंदरिया आसपास है सही कह रहे हो बगीरा मुझे भी लग रहा है शायद वो बुरा मान गया होगा ओ बिचारा मोगली कैसे दुबक कर सोया है कहीं इसे बुरे सपने ना रहे हूं बलू यह मोगली नहीं है वो कहीं गया है अरे कुछ तो गाओ रानी माशा तुम रानी हो महान जिनकी अपनी है शान ऐसा और कोई नहीं महान इंसानी बच्चे तुम यहां क्या कर रहे हो आपके लिए गा रहा हूं रानी साहिबा रानी माशा तुम रानी हो महान तुम रानी हो सुन्दर यह मानते हैं सब बंदर तुम दिल की एकदम सची जैसे कोई भोली बच्ची और खाती हो केले तो चलो अब डांस हो जाए आवाज वहीं से आ रही है क्या नाचती हो पर और अच्छा नाचोगी अगर चेश्मे मुझे दोड़ोगी अरे जी क्या रहे हो जा पकड़ो उसे पर हम क्यों जाए तुम्हारे रानी होने की पर लू के जश्मे रुक जाओ शेर खान अगर तुम्हें इसे खाना है तो तुम्हें पहले मुझे खाना होगा जैसा तुम कहो इसे मैं मीठे में खाना होगा आ गया है मोगली खबराना माद होगा होगा हों कौन है ये गुस्ता हष्च कोह तहरे में मुखली ठंडी गुफा में अकेले užाकर तुम्हें अपनी बहदूरी का सबूत दिया है पर तुम किसी बड़ी मुसीबत में पड़ सकते थे इसलिए अगली बार ऐसे मौकों पर हमें बता कर जाना माशा ने भी बाहदुरी दिखाई और उसके साथ यूने भी उसे माफ कर दिया पर एक नई मुसीबत खड़ी हो गई है अब जब इन्होंने फैसला लिया है तो कुछ सोच समझ कर ही लिया होगा तुम्हें सच मुझ अभी जाना होगा बाद मैं बहुत कर्मी हो जाएगी मेरी बुढ़ी हट्डियां कभी गलती नहीं करती तुम अब हाथियों की कबर में जाने के लिए तेयार हो मैं बुढ़ा हो गया पर मेरे उस बदमाश भाई के जितना तो बिलकुल नहीं तुमारा भाई हाँ वो तो कोई 200 साल बूढ़ा होगा और वो अभी भी अच्छी हालत में है मैं जानता हूँ कि मुझे जल्दी चले जाना चाहिए था पर जब यादाश काम करना बंद कर दे वेल अब मैं जादा दि हेलो गजेनी आज तुम इतनी जल्दी कैसे उठ गई मैं तुमें ही ढून रही थी हाटी आज सुभा ही चला गया वो अपने भाई से मिलने गया है वो फैर से उसका जनम दिन भूल गया दुरगटना से देर भली और ये बिलकुल सही वक्त पर हुआ है मैं इस मोके का इस्त होगा पर उस दिन उसने मुझे कबल का फूल दिया था तो ये सब के लिए एक शानदार सुर्प्राइज होगा मैं यही करना चाहती हूं क्लास्रूम में तुम्हारा क्या खयाल है अच्छा एडिया है इसे अपना ही घर समझो और कौन जानता है सिर्फ अपू और ही टाको मुझे सप्राइज बहुत पसंद है रही बात बगीरा और मोगली की मैं ध्यान रखूँगा कि वो यहां ना आए संभलके डार्जी से बड़ा चुगली खोर और कोई नहीं मेरे बेचारे बल्लू तुम्हें इस बारे में कुछ करना चाहिए तुमने सही कहा मेरी तब यह ठीक नहीं मैं मोगली और बगीरा को भेज कर अपने लिए अजवाइन मंगा लेता हूँ क्या उसने सुना होगा उसका तो पता नहीं लेकिन जंगल को मेरी इस बिमारी का पता चल गया होगा नहीं यह बहुत आसान है मैं कुछ भी ढूंड सकता हूँ ठीक है मेरे होशियार पैंथर अब ही देखते हैं तुम कितने माहिर हो अब बताओ तुम्हें क्या दिखाई दे रहा है बहुत ही आसान है हिटा ने माशा के केले चुरा लिये हैं और क्लास रूम में छुप रही है बहुत खूब पलू तुम ठीक तो हो उतना भी ठीक नहीं हूँ मुझे बहुत तेज दुकाम हो गया है क्या तुम मेरे लिए जाकर अजवाइन के फूल ला सकते हो टोकरी में बहुत सारे हैं मैंने कली देखे थे आँ वैसे सच कहूं तो तुम्हें चश्मे की जरुवत है मोगली ये पूरी तरह खाली है करो ये सही वक्त नहीं है नहीं तुम्हें मेरे लिए अजवाइन के फूल लाने ही होंगे मुझे माफ करना मैं जानता हूं वो जगह बहुत दूर है पर ये बीमारी फैल सकती है क्या मुझे बीमारी से बहुत डर लगता है तुम्हें इनके साथ जाना चाहिए टबाकी अजवाइन के फूलों से तुम्हें भी राहत मिलेगी तुम खुद को बीमार कर लोगे यह तो बहुत पुरा हुआ क्या तुम्हें नहीं पता हांती बलू सच कहरें यूमे उसे कम से कम सानु से जोड़ार सु काम है पर यह बहुत पुराना है मुझे यकीन ही नहीं हुआ वह पहले तो ठीक लग रहा था पर उसके पास जादा वक्त नहीं है, यह बात मैं तुम्हें बता रही हूँ बलु को शहद अजवाइन और आराम की जरूरत है मैं तुम्हारी जगह होती तो मुझे बहुत चिंता होती एक बैमारी जो यूही कहीं से बिना किसी चेपावी के हो जाए सब को हो सकती है, मैं बता रही हूँ, यह बैमारी सिर्फ बूडों को ही नहीं होती बस बहुत हुआ, जाओ और कहीं और जाके चिक-चिक करो, तुम सब को डरा रही हो चीक है, यहां कुछ बहुत बुरा हो रहा है और किसका परवा नहीं है अगर ऐसा है तो मैं जा रही हूँ हाँ ऐसा ही है अब तुम जाओ और करीब बता ना और ये क्या रंग पोत रखा है लगता है जंगल में कोई बीमारी फैल रही है बलू बेमार है और हाती भी मैंने उसे जाते हुए देखा अपने आखरी कदम लेते हुए हातियों के कबर की तरफ पीचारी कच्णी रो रही थी ये सब क्या हो रहा है जरा समझाओ मुझे पहले बात तो ये कि ये सब कुछ सच है बगीरा और मोगली सब के लिए अजवाइन के फूल लाने गए है मुझे लगता है ये कोई माहमारी है और मैं कैसे मालू कि ये सब सच है भरोजा नहीं है तो खुच जा कर देख लो ठीक है मैं ऐसा ही करूँगा और अगर वो बुढ़े सच में बीमार है तो उनसे छुटकार अपाना बच्चों का खेल होगा शेर खान हाथी को ढूड़ने गया है ये बहुत बुरा हुआ ये सब मेरी करती है मैंने शेर खान को सब कुछ पता दिया और वो तोड़ कर गया है तुम्हें पता है किस तरफ अगर हम जानते हाथी कहा है तो शेर खान से पहले वहाँ पहुँच जाते आज हाथी नीली पहाड़ी की तरफ गया था मैंने खुद दिखा था गजनी ने बलू को बताया तो पता चला बात बहुत सीरियस है मुझे बहुत बुरा लगा तुम यकीन कर सकते हो हाथी वो भी कबर में है पर कुछ तो गड़बड है ये सही दिशा नहीं है नीली पहाड़ी पर तो हाथी का भाई पाशा रहता है वो जरूर उससे मिलने गया होगा वो कांटू वाला शॉटकट शेर खान वहाँ से नहीं आ सकता कुछ नहीं तुम मेरे साथ आ रही ही हो मैं नहीं चाहता कि तुम सारे जंगल को कुछ भी बताओ और शायद मेरे पास तुमारे ले एक मिशिन भी है उपर देखो सब कुछ बिगड़ गया है जुकाम का एडिया कैसा रहा उन्होंने यकिन कर लिया वो मेरे कहानी को सच समझ बैठे हमें बहाद देर हो गए मुझे बता रहा यह सू रहा है हाथी हाथी चलो उथो मैं ठीक हो मौगली मुझे सोने दो तो शायद यह कोई महामारी नहीं है पर मैंने अपने आखों से देखा था एक पल बलू ठीक था और अगले ही पल वो पेमार पड़ गया मुझे कुछ समझ ने गया रहा है एक मिनट हमें शेर खान के बारे में भूलना नहीं चाहिए तुम्हें यकिन है वो यहीं आ रहा है मैंने उसे अपनी आखों से निकल देखा था वो यह देखना चाहता था कि हाती मरा या नहीं मैं जानता हूँ शेर खान को कैसे भरोसा दिलाया जा सकता है कि यह सच है अच्छा है ना अगर तुम्हारा प्लान काम कर गया तो शेर खान हमारे दोस्तों की तरफ चला जाएगा हाँ और यही तो मेरा प्लान है यह बगी के पास ले जाओ सिर्फ वही इसे समझ सकता है चल्दी वप स्थ वह देखो चुगल खोगर अच्छा मत करो हाती मरा नहीं है मोगली भी नहीं मरा मैं बगीरा को डोंड़ रही हूं यह क्या कह रही हो तुम क्या वो खत्रे में है कहा पर तुम बिमार नहीं हो वो तो बस नाल तक कर रहा था पर तुमने ऐसा क्यों किया अब अब मैं सब कुछ बाद में समझाता हूँ पर पहले हमें कहीं छुपना होगा शेर खान प्लीज मेरी मदद करो मैं यहां के लिए हाथी की तरह नहीं मरना चाहता मुझे बलू के पास ले चलो तुम ज़रूर मजा कर रहे हो ताकि मुझे ये बीमारी लग जाए रहा सवाल उस बुड़े बीमार फालूगा मैं उसकी बोटी-बोटी कर डालूगा चैटर बॉक्स सही कह रही थी मेरे सारे दुश्मन खतम जंगल से एक साथ गायब अब यहां मेरा राज होगा बलू, क्या यहां कोई है वो सब कहा है ताकि मैं उन्हें ये ख़बर दे सकूँ आओ अपने नए मालिक का स्वागत करो क्या यही तुम्हारा राज है ये बीमारी से भरा हुआ है सब मर चुके है बदमाश बदमाश यहां भी का पोल है तुम कौन हो जिसने इस राज्य में कदम रखने की हिम्मत की ठीक है सब लोग खत्रा टल गया शेर भाग गया है तुम बहर आ सकते हो मुझे माफ करना मोगली मैंने तुम से ये राज चुपाया हम तो बस हाथी को एक सप्राइज देना चाहते थे मैंने कभी सोचा नहीं था कि तुम सब खत्रे में पढ़ जाओगे तुम नहीं होती तुम नहीं सब को वक्त पर खत्रे के बारे में नहीं हूश्यार कर पाता पर एक मिनिट तुम नहीं होती तो ये सारी अफ़ाएं फैली ही नहीं होती मैंने भी जूट बोला था दर असल मैं पाशा से मिलने नहीं गया था तुम्हारे लिए तुम भोले नहीं यही है जूंगो